हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, बात करेंगे रिकॉर्डिंग जीजी के बारे में। जी हाँ, बहुत सारे लोग जो हैं उनके सपोर्टर आते हैं, कमेंट्स करके जाते हैं और उनके नीचे जो मेरे व्यूवर्स हैं या फिर जो हमारी सपोर्ट करते हैं और जीजी का असली चेहरा जो जान चुके हैं वो भी कमेंट्स करते हैं। तो ऐसे ही मुझे एक कमेंट्स मिला, ठीक है, मैं यहाँ पे आगे कमेंट्स लगाऊंगी, जिस किसी की भी वो आईडी होगी वो पहचान जाएंगे, because नाम कुछ अजीब सा था, मुझसे पढ़ा नहीं गया। और बहुत अच्छी बहुत अच्छी बातें जो है इन्होंने कही हैं और बहुत राइट पॉइंट जो है ये उठाए हैं। तो कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ चीज़ें हम लोगों के माइंड से स्किप कर जाती हैं, तो आप जैसी जो प्यारी ऑडियंस है वो भी हमें कुछ पॉइंट्स दे देती है। तो ऐसे ही मुझे इनका कमेंट्स लगा। तो चलिए, जो भी पॉइंट्स इन्होंने अपने रखे हैं ना, हम लोग उन्हीं चीज़ों के ऊपर जो है वो बात करने वाले हैं, ठीक है। तो इनका भाई किसी ने नेगेटिव कमेंट्स किया था और उसके नीचे इन्होंने उनको रिप्लाई दिया था कि आ, मानते हैं कि भाई कुछ बहुएं दुखी होती हैं, उनके ससुराल वाले जो है वो उनको टॉर्चर करते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन जिज्जी का मामला थोड़ा अलग है, रिकॉर्डिंग जिज्जी का। तो आइए देखते हैं इन्होंने क्या पॉइंट्स रखे हैं। पहली बात कि अपना दूसरा बेटा दिया। देखिए, इनको पता था कि इनकी बहू कैसी है, ठीक है, इनको पता था कि इनकी बहू कैसी है, because सूरज से शादी करने के बाद इनको पता चल चुका था। जाहिर सी बात है, जब एक ही घर में इंसान रहता है तो बिल्कुल साफ पता चल जाता है उसके नेचर का या फिर उसके बिहेवियर का कि भाई वो कैसा है। फिर भी इनके सास ससुर ने सब्र रखा हर चीज के लिए, भले ही इसने जबरदस्ती की हो या फिर इसने उनको ब्लैकमेल किया हो, जैसे कि रिकॉर्डिंगें रखी हुई थी ना कि देखो मेरे पास तो रिकॉर्डिंग्स है, मैं ये केस कर दूंगी, मैं वो केस कर दूंगी, मैं भी हो सकता है उन लोगों को बेचारों को ब्लैकमेल किया गया हो। तो राजवीर भी शादी के लिए तैयार था, because उसको भी अपने झांसे में ये फंसा चुकी थी। आधी आधी रात को उसको अपने कमरे में बुलाना, उससे बाम लगवाना, है ना, अपने सिर पे सिर दबवाना, बहुत सारी चीजें। एक भाभी होने के नाते देखो, चाहे भाभी देवर का अगर आप आ, माँ और बेटे का रिश्ता समझते हैं वो अलग होता है, एक अगर आप देवर भाभी का रिश्ता समझते हो वो अलग होता है, लेकिन ये भैया बोलती थी उसको, राजवीर को। तो जब किसी को भैया बोला जाता है इन the sense, तो भैया यानी भाई ही होता है। लेकिन खैर चलो छोड़ो, इनके में होता होगा तो ठीक है। आ, ये जो भी चीजें हुई, इसकी राजवीर के साथ शादी हुई, लेकिन इनके सास ससुर का जिगरा देखिए कि अपने एक बेटे के साथ वो सारी चीजें होने के बावजूद इन्होंने अपना दूसरा बेटा जो है वो दिया। ये लोग चाहते हैं इसके माँ बाप तो जोर जबरदस्ती करके, फोर्स करके कभी इस रिश्ते को नहीं मानते, बट वो माने, ठीक है। इनको भी लगा कि चलो यार इनके बेटे की बेटी भी है, बच्ची भी है, तो वो भी चलो उनके घर में रहेगी, इन्होंने किया।
अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे। सेकंड पॉइंट, सोशल मीडिया पर आने की आज़ादी। ये बात भी सोचने वाली है। भले ही इसके पतियों ने चैनल बनाया हो, ठीक है, पहले पति ने सूरज ने चैनल बनाया था, चाहे कुछ भी था, लेकिन अगर इनके माँ बाप चाहते, जब ये कहती है ना कि इसके सास ससुर सूरज को पट्टी पढ़ाते थे कि इसको मारो पीटो, है ना, तो वो क्या सूरज को ये नहीं बोल सकते थे कि तूने सोशल मीडिया पर नहीं आना है, तूने क्यों चैनल बनाया, तुझे नहीं बनाना है, और आएगा तो तू खुद आएगा, बहू को चैनल पे नहीं लेके आएगा, बोल सकते थे। वो चीजें भी नहीं हुई। मोहतरमा को सोशल मीडिया पर आने की भी फुल आज़ादी थी, उसके सास ससुर को कोई प्रॉब्लम नहीं थी कि ये सोशल मीडिया पर आ रही है या फिर जो भी कर रही है सोशल मीडिया पे आके, ठीक है, वो भी इसको आज़ादी थी। कमी किस चीज की थी इसको वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, कपड़े जो मन चाहे पहने। बिल्कुल हमने एक बात नोटिस की है कि आज तक कपड़ों के लिए भी नहीं बोला इसको, अगर बोला भी होगा तो पहली बात यह कि ये मानने वाली औरत तो थी नहीं, और सेकंड बात कि बोला नहीं, ठीक है, ये डालती थी कपड़े, हम लोगों ने खुद देखा है इसकी वीडियोस में ये कैसे कैसे कपड़े, ये वेस्टर्न ड्रेसेस, जीन्स, टॉप, ये वो सब कुछ डालती थी, हर चीज इसने डाली हुई है, तो उसकी भी इसको कोई रोक टोक नहीं थी, ठीक है। हाँ, इसने एक पॉइंट जरूर उठाया था कि भाई अरे अंशु को तो छोटे कपड़े पहनने के लिए भी मना करते थे, तो अंशु जो है वो बच्ची है, वो बड़ी हो रही थी, और हर, और हर माँ बाप जो है अपनी बच्चियों को सुरक्षित रखना चाहते हैं, इसीलिए वो उनको समझाते हैं कि बेटी अपनी मर्यादा में रहो, बेटी कपड़े अच्छे पहनो, सबके माँ बाप कहते हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। कपड़े पहनने की इसको आजादी थी। फोर्थ पॉइंट है, कोई ताना नहीं, मतलब कोई ताना भी नहीं था। दो दो बेटे चले गए उन सास ससुर के, उन सास ससुर ने इसको आज तक कोई ताना भी नहीं मारा कि भाई तू अपशकुनी है, हमारे दो बेटों को खा गई। बल्कि बहुत सारे लोगों ने, रिश्तेदारों ने या फिर लोगों ने बोला है, पब्लिक ने बोली है ये बातें कि भाई दो दो बेटों को खा गई उनके, ठीक है, लेकिन उन माँ बाप ने कभी ये कोई ताना नहीं मारा। और अब अगर जीजी ये भी बोले ना कि मारा भी होगा तो तुम लोगों को कैसे पता, तो एक बात बताओ, क्या कभी आप लोगों ने उन सास ससुर की ऐसी कोई वीडियो देखी जिसमें ये जीजी के साथ गाली गलौज कर रहे हो, जीजी के साथ लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, जीजी को अपशगुनी बोल रहे हो, जीजी को उल्टा बोल रहे हो? क्या आपके पास ऐसा कोई वीडियो है? जीजी के पास तो होगा ना, क्या पता आने वाले टाइम में पत्ते खोले जीजी अपने, जीजी के पास ऐसा कोई वीडियो होगा इनका, अगर बोला होगा तो होगा ना, जब उन्होंने ऐसी हरकत की ही नहीं होगी बेचारों ने तो क्या ही होगा फिर जीजी के पास, है ना। तो ये वाली बात भी सोचने वाली है कि भाई उन्होंने कभी इसको कुछ उल्टी सीधी बातें भी नहीं कही हैं कि आप शगुनी है, ये ऐसी है, इसकी वजह से हमारे बेटे मर गए, दो दो बेटे मर गए। उन लोगों ने भी तो यार छाती पे पत्थर रख के सब्र रखा हुआ है ना। पता नहीं लोग उन लोगों के बारे में क्यों नहीं सोच रहे हैं, मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आ रही है कि क्या ही आखिर उन लोगों ने कर दिया। क्या आप लोगों ने कभी अपनी आंखों से देखा? सिर्फ वही चीजें देखी ना जो जीजी ने आपको दिखाई हैं।
ठीक है। और देखो नेक्स्ट पॉइंट देखो, कितना मतलब ये दिल को छू जाने वाला पॉइंट है। इसे देखकर आंटी जी ने अपनी बिंदी तक लगाना बंद कर दिया था। बहू को उस हाल में देखकर बहुत रोती थी। सोचने वाली बात है कि एक सुहागन औरत, चलो ठीक है वो जिस भी उम्र में है लेकिन है तो सुहागन ही, उसने इसको देख के बिंदी भी लगाना छोड़ दिया कि यार चलो मेरी बहू ऐसी है, कहीं उसको ये चीजें फील ना हो कि मतलब मैं तैयार नहीं हो सकती, मैं सज धज नहीं सकती, मैं संवर नहीं सकती, तो आंटी ने बिंदी तक लगाना भी छोड़ दिया। मैक्सिमम वीडियोस में उनके हमें दिखी नहीं है बिंदी, कभी कभार लगा लेती होंगी तो पता नहीं। तो ये भी कितनी बड़ी बात है। इतना मतलब इतना कुछ करने के बावजूद इतनी सिंपैथी उन लोगों ने रखी इस औरत के साथ, इसको अपना समझा, फिर भी इसको वो चीजें जो है ना वो हजम ही नहीं हुई इस औरत को, बिल्कुल भी हजम नहीं हुई। और एक और बात लिखी हुई है कि जब सास ससुर के साथ रह ही रहे थे और देवर जेठ कोई भी नहीं था तो हिस्सा मांगेंगे तो फिर परिवार में कलेश तो मचेगा ही। जाहिर सी बात है कि उस घर में कोई था ही नहीं इसके अलावा। कल को सास ससुर ने मर जाना था, ठीक है ना, तो सब कुछ इसी का होना था। सबसे बड़ी बात कि कुछ अगर उनको कुछ हो जाता सब कुछ इसका ही होना था, कुछ भी किसी के पास नहीं जाता। लेकिन इसको अभी इतनी जल्दी हिस्सा क्यों चाहिए? अगर मैं इसके पीछे का लॉजिक सोचने जाऊं ना तो मेरे माइंड में एक बात आती है कि इसको एक तो वो बूढ़े सास ससुर देखने नहीं थे, फालतू की सिरदर्दी क्यों कोई लेगा भाई सब। फिर दूसरी बात आजादी नहीं मिलती, जैसे अब यहाँ पे हंस खेल रही है, सारी चीजें कर रही है, वहां से घर से बाहर जाने के लिए ये सारी चीजें वो कर नहीं सकती थी, ठीक है। सेकेंड बात कि अगर वहां से ये चाहती है तो अभी प्रॉपर्टी लेना ये चाहती है कि अभी मुझे मिल जाए, अभी मुझे मिल जाए, क्योंकि अभी अगर चीजें इसके नाम पे होगी तो कल को ये आसानी से किसी और को अपनी लाइफ में सेटल कर सकती है। अगर ये उसी घर में रहती ना तो जो इसकी दूसरी या तीसरी या फिर आगे इन फ्यूचर शादी के चांसेस जो है वो कम हो जाते, क्योंकि उसी घर में रहती, उन्हीं की बहू बन के रहना पड़ता और सारी उम्र के लिए उसको ऐसे ही रहना पड़ता। शादी नहीं कर सकती थी वो किसी से अगर उसी घर में रहती तो। सो मतलब एक वो है, सोचने वाली बात है, ठीक है ना। तो इसने क्या सोचा कि मैं वहां से निकल भी आती हूँ, प्रॉपर्टी भी ले लेती हूँ, प्रॉपर्टी में हिस्सा भी मुझे तो मिलना ही है, अपनी बच्चियों की दुहाई दे के तो मैं ले ही लूंगी प्रॉपर्टी, हर हाल में ले लूंगी, और जब प्रॉपर्टी अपने हिस्से आ जाएगी तो बाद में किसी और के साथ हंसी खुशी रह भी लूंगी जिंदगी में। ये मेरा सोचना है, बाकी लोग कुछ भी सोच सकते हैं भाई, और खैर आकर मुझे गालियां तो देंगे ही मेरी सोच के ऊपर, बट ये एक लॉजिक है, लॉजिक है। एंड अदरवाइज इसको प्रॉपर्टी के पीछे इतना भागने की जरूरत ही नहीं थी। इसको पता था कि सब कुछ मेरा ही है, कल को नहीं रहे, नहीं रहेंगे तो मेरा ही है सब कुछ। अभी क्यों कि अभी मेरे नाम करो, अभी मेरे नाम करो, वो क्यों, वो चीजें क्यों?
जैसे ही मतलब अभी उसके राजवीर के जाने की देर थी, छह महीने, आठ महीने, एक साल हुआ नहीं कि मोहतरमा को प्रॉपर्टी दिखने लग गई। और क्या पता, मैं तो ये कह रही हूँ कि क्या पता राजवीर को भी इसी चक्कर में ना फंसाया हो, क्योंकि ससुराल वाले तो कंगाल हैं इसके, ये तो आप लोगों के सामने है बात, तभी तो उन्होंने अठारह साल की उम्र में इसको निकाल दिया था अपने घर से कि भाई जाओ, हम बोझ नहीं उठा सकते। ससुराल वाले तो है ही कंगाल, उनके पास तो कुछ है नहीं। तो इसको था कि अगर राजवीर की शादी किसी और के साथ हो गई, कोई और औरत यहाँ पर आ गई और उसके बच्चे या लड़का हो गया, तो वो बारिश बन जाएंगे कल को, और मुझे और मेरी बच्चियों को तो घिसा पिटा जो होगा थोड़ा बहुत वही मिलेगा, ठीक है ना। तो ये इतनी शातिर औरत है, इसने पहले ठीक है उसके साथ करी और उसके बाद राजवीर की लाइफ में किसी और को नहीं आने दिया, ताकि कोई और आके प्रॉपर्टी में हिस्सा ना ले ले, क्योंकि राजवीर की शादी किसी और के साथ होती, उसके बच्चे होते, उनको मिलता, इसको भी मिलता, ऐसा नहीं है कि इसको नहीं मिलता, इसको भी मिलता, बट इसने ऑप्शन ही नहीं छोड़ा ना कि भाई दोनों से मैं ही कर लूंगी, जो कुछ होगा वो मेरा ही होगा फिर कल को। इसके तो दिमाग में वो बात थी। लेकिन कहते हैं ना कर्मा, जैसी सोच इंसान रखेगा ना वही चीजें उसके साथ होती हैं। तो जरूर इसने ज-, अ, सूरज के साथ जितने टाइम रही होगी कुछ ना कुछ चीजें ऐसी करी होंगी जो उल्टा इसी के ऊपर आकर के गिरी हैं दोबारा, ठीक है। तो ये बात भी हो सकती है कि भाई राजवीर को इसीलिए किसी और से शादी नहीं करने दी, इसको था कि सारी प्रॉपर्टी अकेले मैं हड़पूंगी, प्रॉब्लम ये थी। ये भी सोचने वाली बात है देखो, ठीक है ना। और देखो नेक्स्ट पॉइंट कितना बढ़िया मतलब अच्छा है कि भाई इसका जो भाई है, इसका भाई है राजवीर की अभी तेरहवीं भी नहीं हुई थी और केक काट कर वीडियो डाल रहा था, ठीक है ना, कि राजवीर की अभी ते-, तेरहवीं भी नहीं हुई थी, तेरह दिन भी नहीं हुए थे उसको गए हुए, और इसका भाई वहां पे केक, केक काट कर खुशियां मना रहा था। तो फिर ऐसे रिश्तेदारों से राजवीर की माँ कैसे बात कर सकती है? क्या पता जब जब ये इसके मायके वालों को देखती होगी उसकी माँ, उसको याद आती होंगी वो बातें कि यार यहाँ पे मेरा, मेरे बेटे को गए तेरह दिन नहीं हुए थे और इसके मायके वाले केक काट के खुशियां मना रहे थे। चाहे भले ही बर्थडे था किसी का भी था, कुछ भी था, क्या भी था जी, जो भी था, लेकिन केक काटना इन the sense खुशियां मनाना। क्यों? अ, आप लोगों ने एक बात नहीं नोटिस करी कि, अ, जब ये आ गई थी वहां से, उसके बाद इसने एक वीडियो डाली थी कि देखो मैं घर से आ गई हूँ, लेकिन उनको मेरे घर से जाने की फिक्र नहीं है, लेकिन मेरी पीठ पीछे स्कूटी, स्कूटी ले आए हैं खरीद के, एक्टिवा ले आए हैं और उस खुशियां मना रहे हैं। तो वो तो इसको दिख गया था। लेकिन जब राजवीर मरा था उसकी तेरहवीं नहीं हुई थी और इसके बा-, इसके ससुराल, अ, ब-, मायके वाले केक काट कर खुशियां मना रहे थे, तो उस वक्त इसको वो दिखाई नहीं दिया।
तो इसको भी नाराज होना चाहिए था कि भाई यहाँ पे मेरा पति मरा पड़ा था और तुम लोगों ने वहां पे वो, वो सारी चीजें करी। कभी दिखाई इसने नाराजगी उन चीजों को लेकर के अपने भाई के साथ? ये चलो दिखाई भी होंगी, कुछ भी किया होगा, ठीक है, दिखाई होंगी, लड़ाई करी होगी, कुछ भी किया होगा इन मोहतरमा ने, because बीच में एक ऐसा भी टाइम आया था जब ये अपने स-, अ, मायके वालों के भी खिलाफ बात कर रही थी। लेकिन एक सोचने वाली बात है ना, फिर कौन सी माँ ये चीज बर्दाश्त करेगी कि भाई जब मेरे बेटे के साथ ये सारी चीजें हुई थी तो इनकी, इसकी फैमिली जो है वो केक काट रही थी। तो अगर वो लोग आते भी थे और आंटी थोड़ा मुंह बना के रखती भी होंगी तो उसमें क्या बड़ी बात हो गई, कौन सी बड़ी बात हो गई उसमें? तभी कहते हैं इंसान को कि दोनों साइड से सोच के चलना चाहिए। और जो लोग मुझे आकर के ये बोल रहे हैं ना कि अरे तुम सिर्फ उनके माँ बाप की सपोर्ट कर रही हो, थोड़ा उसके बारे में भी सोचो, तो मैं उन लोगों को ये बता दूं कि भाई मैं सोच चुकी हूँ उसके बारे में, मैं उसके जितना उसके बारे में सोचना था ना पहले मैं सोच चुकी हूँ, और इतना सोचने के बावजूद ही मैं इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि आज मैं अ, उनके लिए, अ, उसके सास ससुर के लिए मतलब खड़ी हूँ या उनके सपोर्ट में वीडियो बना रही हूँ। समझ आई हैं चीजें कुछ, तभी बोल रही हूँ, ऐसे ही नहीं बोल रही बेफालतू में। और ये जो चलो मेरे व्यूवर्स आ रहे हैं, जितने भी लोग आ रहे हैं, जितने भी मेरे को व्यूज आ रहे हैं, 2000 3000 कितने भी आ रहे हैं, 3000 व्यूज भी आ रहे हैं, तो उसमें से कम से कम 1000 इसके सपोर्टर होंगे, बाकी के 2000 तो वो लोग हैं जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, मुझे सपोर्ट कर रहे हैं कि यार आप अच्छा काम कर रहे हो, आप बहुत सही बोल रहे हो, आपके पॉइंट सही हैं, तो कहीं ना कहीं वो पब्लिक मुझसे रिलेट कर रही है ना। और कितने कमेंट्स मेरे पास ऐसे आते हैं, कितने कमेंट्स ऐसे होते हैं जो ये बात बोल रहे हैं कि दीदी पहले हम भी इसको सपोर्ट करते थे, पहले हम भी इसको देखते थे, लेकिन अब इसको देखना अच्छा नहीं लगता, हमने इसको देखना छोड़ दिया। तो कहीं ना कहीं यार वो लोग भी तो इस औरत से कनेक्ट थे ना, पहले कनेक्ट थे, इसके लिए सिंपैथी थी, लेकिन जब इसकी हरकतें देख देख के इंसान समझ जाता है ना चीजों को, तो वो लोग आके कमेंट भी करते हैं कि पहले हम भी इसकी सपोर्ट करते थे। तो ये देखो आप कितने अच्छे पॉइंट्स इनने, इन्होंने दिए थे। ये जो भी बहन है भाई, आप दोबारा कमेंट करना <laughs> मुझे, ठीक है। तो बहुत बड़ी सोचने वाली बात है और सच में ही ये चीजें सोचने वाली हैं कि क्या आपको कभी कोई ऐसी वीडियो दिखी जिसमें इसके सास ससुर जो है इसके साथ हाथापाई कर रहे हो, मारपीट कर रहे हो, लड़ाई कर रहे हो, इसको, अ, अपशब्द बोल रहे हो, इसको गालियां निकाल रहे हो, और आप लोगों को क्या लगता है कि अगर उन लोगों ने ऐसा किया होता तो क्या ये कभी वीडियो नहीं बनाती उस चीज की? जब ये इतनी रिकॉर्डिंगें रख सकती है तो क्या उस चीज की रिकॉर्डिंग या उस चीज का वीडियो नहीं बनाती कि देखो मेरे सास ससुर मेरे साथ लड़ रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं? करती ना अपनी सफाई या खुद को साफ रखने के लिए बताती ना पब्लिक में।
तो चलिए जी, ये तो थे पॉइंट्स जो मेरे नहीं थे, एक अ, मेरे व्यूवर्स के ही थे, बट ये पॉइंट्स मुझे बहुत अच्छे लगे तो इसीलिए मैंने उठाए और आप लोगों के सामने भी रखे ताकि आप लोगों को भी चीज़ें जो हैं वो समझ आएँ। कभी कभार क्या होता है ना कि जो व्यूवर्स होते हैं उनके मन में बहुत सारी बातें होती हैं, वो सवाल पूछना चाहते हैं पब्लिक से, लेकिन अब अफसोस की मतलब वो चैनल नहीं चलाते तो वो अपनी बात कह नहीं सकते। तो हम रिएक्शन चैनल वाले होते ही वही हैं कि पब्लिक की बात जो है वो आगे लोगों तक रखें, ठीक है ना। तो चलिए जी, आप सबको अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, ठीक है। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि जो नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए, और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। चलिए जी, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।